सेमीकंडक्टर्स उपचालक। ये टॉपिक है BSc part first inorganic chemistry unit first ionic solids के अंदर। सबसे पहले हम समझेंगे कि चाल उपचालक किसे कहते हैं। तो विद्युत चालकता में के विषय में पहले जानकारी है अपने को कि उन दोनों के बीच में जो गैप होता है संयोजकता बैंड और चालक बैंड, इन दोनों के बीच में गैप नहीं के बराबर होता है, तो आसानी से इलेक्ट्रॉन संयोजकता बैंड से कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं, इसलिए इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं। लेकिन इंसुलेटर्स में संयोजकता बैंड पूर्ण रूप से भरे होते हैं, लेकिन चालक बैंड में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होता। इसके अतिरिक्त संयोजकता बैंड एवं चालक बैंड की ऊर्जा में काफ़ी अंतर होने के कारण संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन चालक बैंड में स्थानांतरित नहीं हो पाते, जिससे विद्युत चालन नहीं हो पाता है। लेकिन यदि चालक बैंड तथा संयोजकता बैंड का अंतर कम हो, चालक बैंड तथा संयोजकता बैंड की ऊर्जा का अंतर कम हो, तो ऐसे पदार्थों की चालकता रोधियों से अधिक होगी, इसलिए इन्हें उपचालक कहते हैं। मतलब क्या हुआ कि चालक बैंड और संयोजकता बैंड की ऊर्जाओं का अंतर कम, तो ऐसे पदार्थों की चालकता रोधियों से मतलब इंसुलेटर से अधिक होगी, इसलिए उन्हें उपचालक कहते हैं। दूसरे शब्दों में दूसरे शब्दों में उपचालकों की चालक रोधियों एवं सुचालक के बीच की होती है। इन पदार्थों को यदि परम शून्य तक ठंडा किया जाए तो इनके इलेक्ट्रॉन सबसे कम ऊर्जा स्तर में जाएंगे और चालक बैंड रिक्त होगा एवं पदार्थ पूरी तरह से रोधी होगा। परंतु सामान्य तापक्रम पर कुछ इलेक्ट्रॉन संयोजकता कोश से चालक बैंड में उत्तेजित हो जाते हैं, जो विद्युत संवहन के लिए उत्तरदायी होते हैं। इस प्रकार जो है तीनों प्रकार रोधी, उपचालक तथा चालक के ऊर्जा बैंड प्रदर्शित किए गए हैं। उपचालक फिगर में देख सकते हैं इसको जो है। उपचालकों को अध्ययन की सुगमता पदार्थों की प्रकृति के आधार पर दो विभागों में विभाजित किया जा सकता है, धातु अथवा उपधातु में बने उपचालक, लवणों से बने उपचालक। धातु अथवा उपचालकों से बने सेमीकंडक्टर्स मेड फ्रॉम मेटल्स और नॉन मेटल्स। इसमें एक होता है इंट्रिंसिक इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और एक नॉन इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, नयाज उपचालक।
ये एक तरह से रोधी ही होते हैं, परंतु इनमें चालक बैंड तथा संयोजकता बैंड का अंतर इतना कम होता है कि ऊष्मीय ऊर्जा द्वारा इलेक्ट्रॉन संयोजकता बैंड से उत्तेजित होकर चालक बैंड में आ जाते हैं और चालकता बैंड में उपस्थित उत्तेजित इलेक्ट्रॉन संयोजकता बैंड में शेष बचे हुए अयुग्मित इलेक्ट्रॉन चालकता बैंड में योगदान करते हैं। चूँकि इसकी चालकता नए चालकता उत्तेजित इलेक्ट्रॉनों द्वारा होती है, जिनकी संख्या ताप बढ़ने से बढ़ती है, अतः इनकी चालकता तापक्रम बढ़ने पर बढ़ती है। इसके एग्जाम्पल जो है वो सिलिकॉन एवं जर्मेनियम अत्यधिक महत्वपूर्ण उपचालक है। दोनों उपधातु में चार संयोजकता इलेक्ट्रॉन होता है, इनकी संयोजकता संरचना हीरे डायमंड जैसी होती है। प्रत्येक सिलिकॉन तथा जर्मेनियम परमाणु ये है हमारे पास जो है वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड इलेक्ट्रॉन यहाँ पे होता है। तो इससे पहले जो है सो सिलिकॉन और जर्मेनियम जो है एग्जाम्पल इसका बताया। इसी तरह से एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, इससे पहले थोड़ा सा एक चीज़ और जान लें कि कम ताप होने पर दोनों के संयोजकता बैंड भरे रहते हैं तथा चालकता बैंड रिक्त होते हैं सिलिकॉन तथा जर्मेनियम के। इस अवस्था में सिलिकॉन एवं जर्मेनियम रोधी की भांति कार्य करते हैं, परंतु सिलिकॉन जर्मेनियम में यह ऊर्जा अंतर क्रम से 106 किलो जूल पर मोल तथा 68 किलो जूल पर मोल ही होता है, जिसे सामान्य तापक्रम में कुछ इलेक्ट्रॉन प्रकाश अथवा ऊष्मीय ऊर्जा ग्रहण की चालकता बैंड में चले जाते हैं। जब इन उपधातुओं में विद्युत प्रवाहित की जाती है तो उत्तेजित इलेक्ट्रॉन जो कि चालक बैंड में उपस्थित होते हैं विद्युत चालन करते हैं। और इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के साथ सबसे बड़ी समस्या इनके तापक्रम को नियंत्रित करने की रहती है, क्योंकि अधिक तापक्रम बढ़ने पर अधिक संख्या में इलेक्ट्रॉन संयोजकता कोश से चालक बैंड में चले जाते हैं। फलस्वरूप बंध में भाग लेने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या कम हो, हो जाती है तथा क्रिस्टल टूट जाता है। उदाहरण के लिए सिलिकॉन तथा जर्मेनियम 100 डिग्री सेंटीग्रेड तथा 150 डिग्री सेंटीग्रेड तक अनुपयोगी हो जाते हैं। इसी तरह एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर या जो है सो सिलिकॉन तथा जर्मेनियम में नियंत्रित मात्रा में अशुद्धि मिलाकर भी उपचालक बनाया जा सकता है। इस प्रकार उपचालक को बनाने के लिए पहले सिलिकॉन, सिलिकॉन तथा जर्मेनियम को अति शुद्ध अवस्था में प्राप्त किया जाता है। इनके पश्चात में से अल्प मात्रा में अशुद्धि मिलाई जाती है, जिससे यह उपचालक की भांति कार्य करने लगता है। अशुद्धि मिलाने की यह क्रिया जिसके पश्चात रोधी जैसे कि सिलिकॉन तथा अथवा जर्मेनियम उपचालक की भांति कार्य करने लगता है। अपमिश्रण का मतलब डोपिंग, अपमिश्रण डोपिंग कहलाती है। अशुद्धि की प्रकृति एवं विद्युत चालन के प्रकार के इनको दो वर्गों में रखा गया है, एक एन टाइप सेमीकंडक्टर, एन प्रकार के उपचालक तथा दूसरा पी टाइप सेमीकंडक्टर। सिलिकॉन अथवा जर्मेनियम में आर्सेनिक, जिसमें पाँच संयोजकता इलेक्ट्रॉन होते हैं, की अशुद्धि मिलाई जाती है तो उसके केवल चार संयोजकता इलेक्ट्रॉन ही बंध निर्माण में भाग लेकर संयोजकता बैंड में चले जाते हैं। इस प्रकार प्रत्येक आर्सेनिक परमाणु पर एक इलेक्ट्रॉन शेष रह जाता है जो दाता बैंड बनाते हैं। मतलब जी सिलिकॉन अथवा जर्मेनियम में आर्सेनिक, आर्सेनिक सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर कितना है? चौदह, और में आर्सेनिक है, आर्सेनिक जिसमें कि पाँच वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन होते हैं की अशुद्धि मिलाई जाती है, जिसमें केवल चार संयोजक इलेक्ट्रॉन ही बंध निर्माण लेकर भाग संयोजकता बैंड में चले जाते हैं। जबकि इस प्रकार प्रत्येक आर्सेनिक परमाणु पर एक इलेक्ट्रॉन शेष रह जाता है, तो जो दाता डोनर बैंड बनाते हैं। परम शून्य पर यह इलेक्ट्रॉन आसान आर्सेनिक परमाणु पर ही रहता है, परंतु समान ताप पर इन पांचवें इलेक्ट्रॉनों में से कुछ चालक बैंड में उत्तेजित हो जाते हैं, जहां ये विद्युत चालन करते हैं। अशुद्धि के रूप में केवल वही तत्व प्रयोग में लिए जाते हैं जिन दाता बैंड चालक बैंड के नीचे अथवा कम ऊर्जा अंतर पर पाए जाते हैं। इस प्रकार के उपचालकों में चूंकि विद्युत चालन अतिरिक्त इलेक्ट्रॉनों द्वारा होता है, इस प्रकार के उपचालकों को एन प्रकार के उपचालक कहते हैं। जैसे ए में अगर हम देखें, एन प्रकार के उपचालक में दाता बैंड और बी में पी प्रकार के उपचालक में ग्राही बैंड। तो एन प्रकार के उपचालक में दाता बैंड क्या है, डोनर बैंड जो है सो कंडक्शन बैंड के समीप रहते हैं, और इसमें क्या है, कंडक्शन बैंड के से दूरी है, वैलेंस बैंड के नज़दीक है। वैलेंस बैंड भरा हुआ है और डोनर बैंड में कुछ इलेक्ट्रॉन है। इसी तरह से यहाँ जो है सो कंडक्शन बैंड है, इधर एक्सेप्टर बैंड, यहाँ पे ये है होल, इसको होल बोलते हैं, जो खाली रहता है, वैलेंस बैंड में इलेक्ट्रॉन भरे रहते हैं और डोनर बैंड में इलेक्ट्रॉन होते हैं। यहाँ से ये कंडक्शन करता है एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन जो है सो। इसी प्रकार सिलिकॉन तथा जर्मेनियम अशुद्धि के रूप में यदि तत्व, ऐसे तत्वों को चुना जिनके संयोजकता कोश में केवल तीन इलेक्ट्रॉन हो, तो इसका परमाणु अपने तीन जालक बंध में तीन बंधों का निर्माण करेगा, परंतु यह इलेक्ट्रॉनिक कमी के कारण चार बंध नहीं बना पाएगा, जिससे इसके ऊर्जा बैंड में एक इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरित जिसे छिद्र होल कहते हैं। इस छिद्र की उपस्थिति के कारण बैंड को ग्राही बैंड कहते हैं। इस ग्राही बैंड की ऊर्जा संयोजकता बैंड के कुछ ही अधिक होना चाहिए, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, जहां सिलिकॉन तथा जर्मेनियम में इंडियम की अशुद्धि मिलाई जाती है, तो इस प्रकार का तंत्र प्राप्त होता है। परम शून्य ताप पर सिलिकॉन तथा जर्मेनियम के इलेक्ट्रॉन संयोजकता कोश में रहते हैं, परंतु सामान्य ताप पर इनके संयोजकता कोश से एक इलेक्ट्रॉन ग्राही बैंड में चला जाता है।
संयोजकता बैंड में एक छिद्र बन जाता है। इस प्रकार परम शून्य स्थिति जर्मेनियम के इलेक्ट्रॉन वैलेंस बैंड में रहते हैं, परंतु समान ताप पर इनके संयोजकता कोश से एक इलेक्ट्रॉन ग्राही बैंड में चला जाता है। संयोजकता बैंड में एक छिद्र बन जाता है। इस प्रकार धनावेशित क्षेत्र के गमन के कारण विद्युत चालन के होने के कारण इस प्रकार उपचालक पी प्रकार के उपचालक या पी टाइप सेमीकंडक्टर कहलाता है। लवण उपचालक, साल्ट सेमीकंडक्टर। कुछ त्रुटि युक्त लवण भी उपचालक की भांति कार्य करते हैं। दोनों प्रकार के त्रुटिपूर्ण यौगिक स्टोइकियोमेट्रिक नॉन स्टोइकियोमेट्रिक उपचालक की भांति व्यवहार करते हैं। इनका संचय बने जिसमें F F centre type semiconductor. इस प्रकार के नॉन स्टोइकियोमेट्रिक यौगिकों में ऋणायन के स्थान पर, इस प्रकार के नॉन यौगिकों में ऋणायन के स्थान पर एक इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। जब यह इलेक्ट्रॉन आवश्यक मात्रा ऊर्जा का अवशोषण करता है तो इलेक्ट्रॉन चालक बैंड में उत्तेजित हो जाता है तथा लवण विद्युत चालक हो जाता है। क्योंकि इन उपचालकों में विद्युत चालन इलेक्ट्रॉनों द्वारा होता है तो इस प्रकार के उपचालकों में इन प्रकार के उपचालक कहते हैं। सोडियम को क्लोरीन की अधिकतम अधिकता में गर्म करने वाला पीला NaCl तथा ZnO को गर्म करने से प्राप्त होने वाला पीला ZnO इस प्रकार के उदाहरण है। पीला NaCl और ZnO, पीला ZnO। Semiconductor containing defects. जिन यौगिकों में शॉटकी अथवा फ्रैंकल डिफेक्ट पाई, पाई जाती है वे भी उपचालक की भांति व्यवहार करते हैं। इन लवणों में इन त्रुटियों की सहायता से विद्युत चालकता आसानी से समझाई जा सकती है। जब क्रिस्टल विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो विद्युत के ऋण आवेश से प्रभावित होकर कटायन और अनायन अपने स्थान से निकलने का प्रयास करते हैं। इन आयनों के पड़ोस में यदि त्रुटि का रिक्त स्थान है तो ये आयन उस छिद्र में स्थान ग्रहण कर अपना स्वयं का स्थान खाली कर देते हैं। इस प्रकार एक नया छिद्र बन जाता है जिसे फिर दूसरा आयन ग्रहण कर एक नया छिद्र बना देता है। इसी प्रकार त्रुटि के कारण आयनों का स्थानांतरण तथा विद्युत चालन संभव हो पाता है। साधारणतः धनायन के छोटे आकार के कारण इसके चालन में भाग लेने की संभावना अधिक होती है। इसके अतिरिक्त यदि त्रुटि धनायन के कारण हो तो तथा आवेश संतुलन के लिए धातु के आयन अपनी ऑक्सीकरण संख्या बढ़ा लें तो भी पदार्थ उपचालक की भांति व्यवहार करता है। एग्जाम्पल एफ में एफ ई टू प्लस की अनुपस्थिति के कारण हुई आवेश की कमी को दो F E two plus ion F E three plus में परिवर्तित होकर पूरा करते हैं। जब फिगर में देखते हैं, जब क्रिस्टल में विद्युत प्रवाह किया जाता है तो विद्युत आवेश से प्रभावित होकर उच्च ऑक्सीकरण अवस्था पड़ोसी F E two plus ion से एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है, जिसके फलस्वरूप F E three plus ion F E two plus में तथा F E two plus ion F E three plus में परिवर्तित हो जाता है। इस प्रकार बना F E three plus ion से electron F E two plus ion में बदल जाता है। यह क्रम इसी प्रकार चलता रहता है जब पदार्थ अधिक चालक की बात व्यवहार करता है। इस प्रकार के उपचालक या अधि अर्धचालक पी प्रकार के उपचालक कहलाते हैं। तो ये टॉपिक यहीं पे या थोड़ा बहुत अगर एडिशन है तो उसको नेक्स्ट इसमें बताया जाएगा।